असलाम अलेकूम इस वीडियो में हम Python को from very beginning देखने वाले हैं VS Code के अंदर और ये जो वीडियो होगी इसके अंदर हम different chapters बनाएंगे ताकि आप हर एक chapter को basically उर्दू जुबान के अंदर या हिंदी के अंदर अच्छी देशी examples के साथ सीज़ सकें आपने सबसे पहले क्या करना है जैसे हमने पिछली वीडियो में VS Code को install किया था Visual Studio Code को उसे आपने open करना है और उसके बाद आपने जो काम करना है वो यहां से अब start होने वाला है त्यार हैं आप सब लोग त्यार नहीं हैं तो एक पानी का glass पकड़ लें क्योंकि ये वीडियो लंबी होने वाली है और इस lecture के अंदर आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और मैं guarantee देता हूँ कि अगर आप ये सारी चीज़ें इसली देख लेंगे तो यही वो functions या वो ही चीज़ें हैं जो हम आगे data analysis के लिए use करने वाले हैं चले start करते हैं हम यहां पर क्या करते हैं अभी यहां पर हमने एक new file बनानी है इसको मैं close करता हूँ यहां पर हम एक new file बनाते हैं इसका नाम मैं देता हूँ 01 underscore first underscore program अब हम क्या करते हैं जब हम ये चीज़ लिखते हैं आप एक बात का ख्यार रखें कि आपने जब python start कर दिया तो कभी भी space नहीं देनी अपने किसी भी file name में या किसी भी चीज में उसकी वज़ा कि हम later on discuss करें जब हमने python की file बनाने तो .py हमेशा लिखना है जैसे आप .py लिखेंगे तो आप देखें कि यहां पे आपके पास इस तरीके से यह file open हो जाएदी ठीक है अब मैं क्या गरता हूँ simply यहां पे click करता हूँ अपने python पे और इसके बाद हम interpreter जो भी python वाला है उसे select कर लेते हैं जो बहुत important step है ठीक है मेरे पास यह एक interpreter है यहां पे मैं इसे select कर लेता हूँ अभी second चीज़ यह है कि इसको zoom in करने के लिए आप control और backspace के साथ plus वाला बटन बढ़ेंगे तो zoom in हो जाएगी window अभी यहां पे मैं लिखता हूँ दुबारा से print का function और मैं इसके अंदर लिखता हूँ 2 plus 3 और यहां पे हमारे पास इसकी output आ जाएगी five इसकी output आ चुकी है ठीक है terminal के अंदर आप देखें कि यहां पे python का terminal चल रहा है और यहां पे इसकी output हमारे पास आ चुकी है इसी तरह अगर मैं यहां पे लिखता हूँ print और इसके अंदर लिखता हूँ hello word तो आप देखें कि automatically ide का function यह है कि different colors हमें नज़र आ रहे है different किसम के solutions हमें नज़र आती है यहां पे और बहुत सारे फाइदे है ठीक है file भी हमें नज़र आ रहे है extensions भी हमारे पास अब इसको मैं run करता हूँ you can see कि यहां पे five भी आ गया hello word भी आ गया तो इस तरीके से हमने पहला program भी उसको पास पास ले आए है अब यहां पे मैं लिखता हूँ we are learning python with a mar ठीक है यहां पे अगर यह लिखें तो इसको print करते है तो आप देखें कि हमारे पास यह सारी चीज़े आ रही है ठीक है अब यहां तक आपने अपना पहला program जो है उसे बना लिया है तो आपने जो अपना पहला program है वो लिख लिए है अभी हम दूसरा program जो है उसे start करते हैं और इस part में हम देखेंगे कि basic numbers and operators python में कौन-कौन से होते हैं और उन्हें use किस तरीके से करना है तो उसको start करने से पहले जैसे हमने first program.py के एक file बनाई थी अभी यहीं से हम एक नई file आइड करेंगे इसको हम लिखेंगे 0 to underscore हम इसको operators के नाम से save कर लेते हैं ठीक है यहां पे यह हमारे पास file save होगी लेकिन हमने .py नहीं लिखा तो जिससे क्या होगा यह program run नहीं करेगा हम यहां पे इसको rename करने के बाद .py लिख देते हैं अभी यह हमारे पास इस तरीके से file आ गई है आप देखें कि operators को run करने के लिए काफी तरीके होते हैं यहां पे पहले हम देखेंगे कि टर्मिनल के अंदर operators कैसे run करने है सबसे पहला operator है 2 plus 2 operator जो है हमारे पास यहां पे वो है plus का जब हम 2 plus 2 करते हैं enter करते हैं तो यहां पे 4 आ जाता है क्योंकि python terminal हम यहां पे already चला रहे हैं यहां पे अगर हम 3 minus 2 करेंगे तो वो भी इस तरह चल पड़ेगा ठीक है इसी तरह जब हमने multiply करना है तो 2 esteric 3 करेंगे तो multiply हो जाएगा ठीक है उसके बाद अगर हम divide करना चाते हैं तो हम 8 divided by 2 कर देंगे तो वो हमारे पास 4 आ जाएगा तो इस तरह से हम 4 अपने operators जो हैं वोने run कर सकते हैं plus minus multiplication and division अभी आप देखें कि 9 divided by 2 आता है हमारे पास 4.5 लेकिन जब हमने 9 double divided by 2 करेंगे तो हमारे पास आएगा error ये error क्यों आ रहा है और 9 divided by 2 पे हमारे पास 2 point something जो 4 point something आ रहा था वो क्यों नहीं आ रहा है इसके बारे में हम discuss करेंगे और फिर इसके इलावा हम देखेंगे कि हमने remainder कैसे लेना है for example 9 percent का sign डाल के जो से हम modulus variable कहते हैं divided by 2 करेंगे तो हमारे पास 1 आ जाएगा ये हमें क्या कराता है ये बताता है हमें 2, 4, 0, 8 लेकिन बाद में जो हमारे पास remainder बचता है divide करने के बाद वो 1 बचता है तो हमारे पास ये remainder का operator होगा यहाँ पर एक चीज मैं आपको बता दू कि अगर आप 2 प्लस 3 करते हैं तब भी 5 है और अगर आप 2 space plus space 3 करते हैं like this then भी आपके पास 5 आता है या 2 space multiplied by 3 करते हैं भी 6 है तो इसका मतलब है कि spaces डालने से कोई इतना फरक नहीं पड़ता 2 double space plus single space 3 भी करते हैं तब भी वही चीज आती है तो python में spaces से कोई issue नहीं होता जब तक आप number operators जो हैं वो उसे use कर रहे हैं ठीक है तो अब हम देखते हैं कि हमने operators को यहां पे किस तरीके से use करना है मैं simply लिखता हूं 2 plus 3 लिखने के बाद जब हम इसे run करते हैं तो हमारे पास कुछ भी नहीं आ रहा यहां पे क्यूं क्यूंके हमने यहां पे print की command नहीं लगाई ठीक है तो जब भी हमने कुछ मी print करवाना है तो हमें print की command यहां पे use करनी पड़ेगी तो print 2 plus 3 किया run करते हैं से then you can see here यह हमारे पास 5 आ गया तो यह हमारा operator हो गया 2 plus 3 plus का जब हम minus करेंगे तो क्या करना है हमने 3 minus 3 करेंगे तो यह हमारे पास operator हो गया यह इसको 3 minus 2 कर देते हैं यह 1 कर देते हैं तो यह हमारे पास run करने के बाद 2 आ गया तो minus का operator भी इस तरीके से चल सकता है हमने यहां पे print किया 2 2 plus 1 तो यह हमारे पास इस तरीके से आ गया ठीक है फिर हम यहां पे print और फिर हम divide का करते हैं 6 divided by 2 यह हमारे पास आ जाएगा print मैं सारे operators यहां पर लिखे देता हूँ 2 multiplied by 3 यह आ जाएगा हमारे पास फिर मैं यहां पर करता हूँ print 13 multiplied by sorry 13 remainder या modulus operator divided by 2 अब इन सबी को जब मैं run करता हूँ पुरी फाइल को then you can see here हमारे पास यहां पर सारे results आ रहे हैं ठीक है अब यह आप एक चीज़ पर गोर करें कि 2 plus 1 3 आ गया 3 minus 1 2 आ गया इसके बाद जब हमने divide किया तो हमारे पास floating number आ रहा है 3.2 ठीक है और जब हम इसको double divide करते हैं तो क्या आता है उसे देखते हैं इसके बारे में हम discuss करते हैं बाकी देखें 6 and 1 आ गया अभी यहां पर मैं print की command लगा के again यहां पर 6 double multiplied by 2 करता हूँ तो आप देखें कि हमारे पास यहां पर अब floating point नहीं आ रहा इसका मतलब है कि जब हम 6 divided by 2 कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि हमें points में values देगा और programming language में कभी आपको points में value चाहिए होगी और कभी आपको whole number वे value चाहिए होगी अगर आपने whole number में value लेनी है तो आप 6 double divide करने के बाद tool कर देगे तो यह हमारे पास इस तरीके से operator आ जाएगा अब अगर हमने power का function यूज़ करने तो वो किस तरीके से करेंगे मतलब मैं करता हूँ 2 की power 3 2 power के लिए हम double aesthetic का निशान लगाएंगे यह यहाँ पर आप देखें double aesthetic का निशान लगाने के बाद 3 करेंगे तो यह इस cancer आएगा हमारे पास कुछ भी नहीं आ रहा उसकी वज़ा क्या है 3 double power 2 तब भी हमारे पास यह आ रहा है अब हम same चीज़ को यहाँ पर करके देखते है print ठीक है? यहाँ पर मैं लिखता हूँ 2 double multiplied by 3 let's see क्या आता है हमारे पास तो आप देखें कि हमारे पास 8R है इसका मतलब है कि हम power को bracket में डालने के बाद यहाँ पे print करवा के लिख सकते हैं और यह operator यहाँ पे काम करता है terminal में क्यों नहीं कर रहा? यह मेरा आप से question है आप net से search करें और comment section में ज़रूर लिखिएगा यहाँ तक अगर आपको समझ आ गई है that's good तो आपको यह सारे code जो है practice भी करने बढ़ेंगे साथ आप अपनी values के साथ इसे practice करें और जो जो आपका answer है वो time stamp के साथ इस video के जो भी time stamp आ रही है उसके साथ आप comment section में paste करें जिससे मुझे अंदाजा होगा कि आप लोग practice कर रहे है फिर हम इसमें देखते हैं कि अब हमने यह सारी sequence के साथ लिख दी है ठीक है अब अगर हम एक ही equation बनाते हैं और उसमें सारी चीज लिखते हैं for example मैं कहता हूं print करो क्या print करो यहाँ पे 2 multiplied by 3 divided by 3 3 और plus 6 minus minus 4 ठीक है और इसके अंदर हम power भी use कर लेते हैं 3 power 2 divided by इस तरीके से हम use कर लेते हैं let's see इसका कोई answer आता है कि नहीं तो हमारे पास 6.5R है इसका answer ठीक है 6.5R है अब इन सारे को मैं comments में convert कर रहा हूं comments क्या होते हैं मैं भी इसी वीडियो के फोरण अगले पार्ड में आपको बताता हूं फिलाल के लिए आप इतने देखें कि जब हम hashtag लगा देंगे तो ये code इसमें run नहीं होगा simply हमारा last वाला code run होगा आप देखें कि पिछले code में ये सारा कुछ आ रहा था ये pemdas इस sequence से code को run करता है python ठीक है वो क्या है sequence पहला है हमारा parenthesis ठीक है फिर हमारे पास जाता है exponents फिर हमारे पास multiplication ये multiply आ जाता है divide आ जाता है और फिर हमारे पास addition and then subtraction तो आप देखें ये pemdas या आप अगर इसको हिंदी में देखें तो प्रेमदास का आर निकाल दें तो ये pemdas हो जाएगा ठीक है प्रेमदास इस तरह आपको याद रखना इसी हो जाएगा इसका मतलब ये है कि parenthesis पहले करने अगर किसी भी code में parenthesis आड़ें इसमें हमने नहीं लगा है अगर आप parenthesis यहां पे लगाएंगे तो सबसे पहले वो रिजॉल्फ होंगी मैं यहां पे parenthesis लगाने के बाद two multiplied by three करता हूँ तो सबसे पहले parenthesis रिजॉल्फ होंगी फिर further code जो है हमारा वो रिजॉल्फ होगा ठीक है तो ये इसको run करके हमें पता चल जाएगा कि हमने किस तरीके से parenthesis को utilize करना है तो ये हमारे पास यहां पे पेमदास के साथ हम parenthesis, exponents, multiplication, division, addition and subtraction अगर आपके पास multiplication या divide पहले आता है तो left to right जो सचीज पहले आएगी वो पहले हल हो जाएगी इसी तरीके से addition या subtraction जो भी आपके पास आता है वो left side पे जो पहले होगा वो पहले resolve होगा और उसके बार right side पे होगा for example ये multiplication से पहले division है तो पहले division resolve होगी फिर multiplication होगी फिर division होगी ये इस तरीके से चलेगा ठीक है तो ये sequence left to right होगी left to right sequence होगी for multiplication, division, addition and subtraction इनकी ये लाइदा और दूसरों की लाइदा इसके बारे में हम detail में आने वाले chapters में देखेंगे तो यहां तक आपको clear हो गया होगा कि हमने किस तरीके से numbers operators को देखना है ठीक है, operators के बाद जो अगली चीज हमारे पास आती है वो है strings हम यहां पर एक इसको मैं comment out कर देता हूँ इसके बारे में भी discuss करते हैं पहले मैं आपको strings के बारे में बता दूँ तो मैं इसको तीसरी जो हमारी file है strings.py के नाम से save करता हूँ ताके हमारे पास जो script है हमारा सारा save होता रहे अभी जैसा कि हमने पहले में लिखा था पहले वाली प्रोग्राम को मैं open करता हूँ यहां पे हमने print hello world लिखा था and we are learning python with amar इसको मैं copy करता हूँ यहां पे paste किया तो यह हमारे पास strings है यहां पे अगर हम इसको run करें तो यह आप देखें कि hello world भी आ रहा है and we are learning with अमार यह दोनों चीज़े हमारे पास show हो रही है अब हमने करना क्या है हमने यह करना है देखना है कि strings क्या होती है कोई भी text जो excel में use हो within single comma double quotation marks या फिर three quotation marks में भी कुछ use होती है उसको strings बोलती है single में अगर आप लिखेंगे उसका भी वही मतलब है double में लिखेंगे उसका भी वही मतलब है triple में लिखेंगे उसका भी मही मतलब है let's try all these ठीक है सबसे पहले मैं यहाँ पे print लिखता हूँ और मैं bracket से start करता हूँ और मैं लिखता हूँ यहाँ पे test for single quote single quote ठीक है फिर यहाँ पे लिखता हूँ print फिर इसके अंदर लिखते है test for double quotes ठीक है फिर इसके बाद लिखता हूँ print bracket के अंदर test for triple quotes ठीक है अब देखते हैं कि कौन सा run होता है या कौन सा नहीं होता इन दोनों को मैं comment आउट करता हूँ इसके बारे मैं जुरूर आपको बताने वाला हूँ strings के बाद कि comments क्या होते हैं पहले हम देखते हैं तो आप देखें कि हमारे पास test for double quote भी आ रहा है test for triple quotes भी आ रहा है ठीक है और test for single quote भी आ रहा है अगर मैं यहां पे double quotes वाला है इसे use करता हूँ तो आप सोच रहे होंगे कि double quote और single quote वाला इनमें फरक क्या है और हम कहां पे कौन सा use कर सकते हैं मैं अगर यहां पे कहूं कि what's up ठीक है और मैं यहां पे double की बजाए single quote यूज़ करता हूँ और words के बाद जो हमारा पॉस्ट्रॉफ या से use करता हूँ यहां पे single quote खतम करता हूँ तो आप देखें कि single quote यह समझ रहा है कि what के what जो चीज है यह हमारा quotation marks के अंदर आ गया यानि string इतनी है बाकी को consider नहीं कहा रहा है और इसे कह रहा है कि incomplete string है तो इस case में हम यहां पे double quotes यूज़ करेंगे और यहां पे भी double quotes यूज़ करेंगे और वो कौन से वाली करेंगे वो inverted commas जो हमारे वो करेंगे दो दफा सिंगल नहीं यूज़ करनी हमने ठीक है तो इस तरीके से आप देखें कि single भी आ गया double भी आ गया इसको हम run करके देखते हैं उपर वाला मैं comment आउट कर देता हूँ दुबारा से इसको मैं comment आउट करता हूँ और इसको run करके देखते हैं तो आप देखें कि नीचे हमारे पास whatsapp पूरा कौमा के साथ आ रहा है तो इस विज़ा से हम इस तरीके से इनको use करते हैं अभी अगर आप देखें तो मैं इसी चीज़ को दुबारा से अगर मैं इसके बाहर यहां पे space लगाँ इनवर्टिड कौमा के बाहर तो क्या होता है आप देखें कि what's app वैसे का वैसे यहार है ठीक है लेकिन अगर मैं व आगे भी बढ़गी यह पीछे भी बढ़गी लेट सी तो आप देख सकते हैं कि यहां पे दो spaces है और यहां पे spaces और यह चीज़ आगए इसका मतलब है कि inverted commas के अंदर या string के अंदर जो भी चीज़ आप space या letter या कुछ भी लिखेंगे तो वो आपके पास as it is ही आएगा य यह देखें तीन spaces हैं यहां पे और यहां पे दो हैं और यही फाइदा है visual studio code को यूज करने का कि आपको हर space के बारे में बताता है आपको line numbers के बारे में बताता है और हर एक चीज़ के बारे में यह सारी information देता है तो इसका मतलब है कि आप spaces जब बाहर लगाएंगे तो उसक impact है तो यह थी जी हमारी strings आप अपने नाम से string बनाईए और उसका screen shortage है वो whatsapp group में पेस्ट कीजिए और आप इनी strings को की base पे अगर आपको strings समझा गई है तो comment section में आप strings underscore clear लिखके hashtag के साथ paste ज़रूर करें जिससे मुझे अंदाजा हो जाएगा कि आप मुझे साथ-साथ follow कर रहे हैं अभी अगली चीज आती है से मैं comment out करता हूँ सभी को अभी जो हमारे पास अगली चीज आएगी उसको देखते हैं कि क्या है ठीक है let's see next हमारे पास अगला जो chapter है वो है chapter number 4 जिसको हम comments कहते हैं या commenting क्या होती है simple is that कि कोई भी आप operator लिखें जैसे मैंने पहले आपको बताया for example यहां से हम यहां पे लिखते हैं print how are you ठीक है इसके हिर्दगिर्द हमने double course लगा दी अभी आपको क्या लगता है कि यह सारी चीज जो हमने लिखी है यहां पे यह ठीक है और क्या error आ रही है मैं फिर repeat करता चलूँ कि हमारे पास यहां पे कुछ आ रहा है इसकी वज़ा क्या है जी क्या वज़ा हो सकती है exactly यही वज़ा है कि हमने यहां पे dot py नहीं लिखा dot py लिखेंगे then you will see कि यहां पे color change होगे इसको पता चल गया कि python पीछे interpreter हम चला रहे है और अगर आप लोगों का interpreter नहीं चल रहा तो ctrl shift p दबाएं यहां पे लिखें select interpreter python interpreter को select interpreter से click करें और यहां पे आपके पास जो भी आ रहा है उसे select करें यहां पे जाने के बाद यह python interpreter select कर सकते हैं तो यहां पे print how are you जब हम लिखते हैं तो इसको हम run करते हैं ठीक है नीचे how are you आ गया अब हम यहां पे लिखते हैं print we are learning python with ammar हम यह लिखते हैं यह भी यहां पे दोनों लाइने प्रिंट होगी अब मैं यहां पे कहता हूँ print करो 2 plus 6 तो यह देखें आपके पास 2 plus 6 भी 8 आ गया यहां पे यह तीन लाइने आ गी लेकिन मसला यह है कि हम यह चाहते हैं कि यह दूसरी लाइन यहां पे print ना हो या पहली लाइन प्रिंट ना हो तो हम क्या करते हैं इतनी लाइन को select करते हैं या तो इसके पीछे हम hashtag लगा देते हैं तो वो comment out हो जाएगी उसका color भी change हो जाएगा इसका मतलब यहां पे लिखी रहेगी लेकिन यहां पे code के अंदर run नहीं करेगी look यहां पे सिरफ दो lines of code हमारे पास run कर रही है number two and number three जो पहली line of code थी वो run नहीं कर रही थी जैसे यहां पे किया हुआ है यो की तरह तो इस तरह आप comment out कर सकते हैं किसी भी चीज़ को दूसरा तरीका इसको comment out करने का किसी भी line का यह है एक तो hashtag लगा सकते है secondly आप text को select करें ठीक है यहां पे click करने के बाद यहां पे click करें shift दबा के या कुछ भी select करने के बाद control और shift के साथ आपके forward slash होगी उसको दबा दे left control and shift के साथ forward slash है उसको आप दबाएंगे तो आपके पास ये इस तरीके से comment out हो जाएगा ठीक है मैं फिर बता देता हूँ CTRL प्लस ये वाला ये दोनों दबाएंगे comment out इसे बोलते हैं comment out कर देंगे ताके ये इसके अंदर use ना हो ठीक है तो ये दो चीज़ें दबाने से होता है अब मैं यहां से hashtag remove करूँगा तो simply आ जाएगा otherwise मैं क्या करूँगा ये पूरे select को इसको select करूँगा control and again वही दबाऊँगा तो हमारे पास ये comment in हो जाएगा अब मैं चाहता हूँ comments कहां पर use होते है वो ऐसे use होते है कि इतने select इसको select करें और इसके पीछे आप hashtag लगा दें sorry hashtag लगा दें और ये वाले hashtag को remove कर दें तो हर line का हमें मकसद पता चलेगा कि इस line का मकसद क्या है ठीक है अभी इस line का मकसद है press these to comment out ये मैं बता रहा हूँ ठीक है फिर यहाँ पर अगला मकसद है कि print a string ठीक है और फिर इस line का मकसद है print operators function with numbers ठीक है तो आप देखें कि basic mathematics को आप इस तरीके से print कर सकते हैं string को इस तरीके से कर सकते हैं ये सारी चीज़े मैंने लगा दी अब मैं पूरी file को run करता हूँ ये आ रहा है लेकिन comments नहीं आ रहा है तो comments बड़े useful होते हैं आपको बड़े तरीकों से इने use करना आना चाहिए और जब आप ये use करते हैं आपको कभी भी अपना code निकालके देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगी के comments आपने कहां कहां पे किये हैं ठीक है तो up to down ये चलता है और comments किस तरीके से आपने आगे फर्दर use करने हैं हम बारी बारी इसको देखते रहेंगे नेक्स हम चलते हैं जी variables की तरफ जो बहुत important chapter है हमारा variables हम यहाँ पे एक नई फाइल बनाते हैं नया chapter बनाते है variables variables क्या होते हैं सबसे पहले मैं variables को define करूँगा मैं वही comment out करूँगा यहाँ पे लिखूँगा variables ठीक है अभी आप देखें कि मैंने dot pi दुबारा नहीं किया ताकि आपको मैं practice करवा सकूँ कि किस तरीके से चलना है ठीक है variables क्या होते है यह आप कहलें कि objects होते है containing specific values ठीक है जिसकी मिजाल है कि x को मैं equal करता हूँ ठीक है 3 प्लस 2 के यह x को मैं equal करता हूँ 5 के यह मेरे पास एक variable बन गया ठीक है अभी इस variable को मैं जब print करूँगा print मैं यहाँ पे 5 नहीं लिखूँगा मैं x लिखूँगा then you will see कि हमारे पास x print हो जाएगा जो हमारे पास 5 के equal है ठीक है एक तो यह variable हो गया दूसरी चीज़ यह है कि मैं अगर y को equal to किसी string के रखता हूँ कि यहाँ पे मैं लिखता हूँ we are learning python with amar तो y को इसके equal रखता हूँ तो मैं यहाँ पे print करने के बाद लिखता हूँ simply y तो यह हमारे पास एक variable बना हुआ है y का और यह हमारे पास आ जाएगा we are learning python with amar वो उपर वाला भी आ गया और नीचे वाला भी आ गया ठीक है तो यहाँ पे यह है numeric variable या integer या numeric और integer variable और यह है हमारा string variable ठीक है अभी आप देखें कि हमने x उपर define किया 5 के अगर मैं x को equal to 15 करता हूँ और मैं यहाँ पे print x करता हूँ then you will see something here now आप देखें कि उपर 5 है और नीचे 15 आ रहा है क्यों उपर से नीचे मैंने आपको एक चीज बड़ी clearly पहले बताई कि lines जो है line numbers की base पे नीचे descending order में code की changing या update होती रहती है for example यहाँ पे मैंने x is equal to 5 का अगर मैंने x को इस step में update करना है तो मैं यहाँ पे x is equal to कुछ भी कर सकता हूँ ठीक है इसको मैं 15 कर सकता हूँ या फिर मैं इसको 10 इसको जो पहला हमारे पास 5 था x x plus इसको मैं 10 कर सकता हूँ ठीक है अब क्या होगा पिछले वाले x में 10 जमाऊ गया पिछे वाला x 5 था और ने वाला x हमारे पास plus 10 करके 15 हो गया तो similar चीज है ठीक है और x is equal to 15 simple चीज है ठीक है तो आप देखें कि उपर से नीचे आपके जो variables हैं वो update होते रहते हैं ठीक है अब y को अगर आप change करेंगे यहां पे कुछ भी करेंगे तो y भी update हो जाएगा इस जगा पे आगे ठीक हो गया तो अब हम देखते हैं कि types क्या है types of variables ठीक है types हमने कैसे चेक करने variables की हमारे पास x variable है और y variable है मैं कहता हूँ यहां पे type ठीक है यहां पे x लिखे देता हूँ तो जब मैं इसे run करता हूँ उपर वाला मैं सारा comment out नहीं करता क्योंके फिर हमारे पास कुछ भी नहीं बचे गया मैं आपको वो भी करके दिखाता हूँ अंदर parentheses में x लिखेंगे आप देखें type x यह वाला function है और इसके इर्दिगर्द हमने print की command लगा दी then we will see कि इसकी class जो है integer है types of variable या class of variable ठीक है तो आप देखें कि यह एक integer है और integer क्या होता है आप देखें कि 15 एक whole number है तो इसे integer कह रहा है अगर हम same चीज यहाँ पे इसको copy करने के बाद यहाँ पे paste करें और यहाँ पे x को y से change कर दें तो हमारे पास देखें इसकी जो class है y की वो है string तो इस तरीके से हम class को भी print कर सकते हैं और हम number को भी print कर सकते हैं print का function यह होगा जो भी चीज हमें output में नजर आनी है वो उसके साथ हमें print लिखना पड़ेगा ठीक है और जो चीज हमें नहीं चाहिए उसके सामने हमें print नहीं लिखना पड़ेगा तो यहाँ तक अगर आपको clear हो गया तो आप print type class ये comment section में लिखें print underscore type underscore class ठीक है ये comment section में लिखें अभी हमारे पास कुछ rules होते है rules to assign a variable or objecting a variable ठीक है rules कौन कौन से है number one number one rule ये है कि इसमें letters the variable should contain letters numbers or underscores ठीक है letter numbers ये underscore होने चाहिए इसके इलावा नहीं कुछ होना चाहिए variables में python में खास तोर पे दूसरा rule हमारा है हमारा दूसरा rule है जो इसमें वो है कि आपका do not start with numbers कभी भी इसको numbers के साथ start नहीं करना आपने ठीक है कभी भी variables को आपने numbers के साथ start नहीं करना मतलब आप variable को ही कह दें यहां पे y की बजाएब लिखतें to y तो ये ठीक नहीं होगा क्यों नहीं ठीक होगा इसको further classes में हम जरूर explore करने वाले हैं फिर तीसरी चीज़ है spaces are not allowed ठीक है आपने कभी भी variables के name में spaces नहीं डालनी और मैंने यह चीज़ आपको बड़ी पहले ही बता दिया कि आपने even के file number में भी programming में कभी भी spaces use नहीं होती तो आपने कभी भी spaces use नहीं करनी है then अगला जो rule है इसका के आपने do not use keywords जो python के keywords है functional keywords मैं इसे बोलूँगा keywords used in functions for example आप किसी का नाम break ना रखे for example किसी का नाम mean ना रखे median ना रखे test ना रखे ठीक है ये नाम आप नहीं रखने चाहिए आपको इसके list आप Google पे लिखेंगे न के keywords usually नहीं तो वो आपको बता देगा तो इस तरीके से आपने ये नाम नहीं रखने ठीक है पांच्वा rule है कि short होना चाहिए variable name short and descriptive होना चाहिए कि आपको code लिखते हुए समझा है क्योंकि जब python की language बनाई गई थी इसको इसलिए इतना easy बनाया गया और इसलिए python की pace जो है सीखने की वो steep नहीं है मतलब आप easily सीख सकते हैं क्योंकि ये English से बहुत ज़्यादा resemble करती है तो आपको short and descriptive जो है variable name देने चाहिए ठीक है तो एक जो last rule है हमारे पास च्छटा rule है that's called case sensitivity मतलब ये के lower case letters और uppercase letters इनका बड़ा ख्यार रखना पड़ता है ठीक है और मैं आपको suggest करूंगा कि आप हमेशा lower case letter यूज़ करें क्यों क्यों क्योंके lower case letters में कभी भी आपको ना shift दुमाने की ज़रूरत पड़ती है ना caps lock zone करने की ज़रूरत पड़ती है तो आप इस तरीके से अपने variables बना सकते हैं तो ये 6 rules हैं जिने आपको अपने mind में रखना है और समागे रखना है ये 6 rules आपको हमेशा याद रहने चाहिए जब आप Python पर काम कर रहे हैं और Python पर काम करने के लिए ये सबसे important चीज़ है ठीक है अब इनी 6 rules को मदे नज़र रखते हुए हम variables को थोड़ा सो और expand करते हैं एक example मैं देता हूँ आपको variables की के हमारे पास एक fruit की basket है ठीक है fruit basket सही हो गया हम इस fruit की basket में क्या डालना चाहते हैं ठीक है मैं कहता हूँ इसमें डाल दें mangoes ठीक है आप देखें कि मैंने यहाँ पे सबी को lowercase letter और underscore use किया as compared to space और basket ऐसे रहने दिये फिर यहाँ पे मैंने mangoes यूज़ कर लिया इसका मतलब है कि हमारे पास जब हम print यहाँ पे लिखेंगे fruit basket तो visual code studio जो हमें already जो हमारा object बना हूँ है उसको देदेगा उस पे click करें या tap दबा दें then जब हमें इसे print करते हैं तो you can see कि यहाँ पे fruit basket के जगा हमारे पास mangoes आगे इसका मतलब है कि fruit basket के अंदर हमने जो लिखा है वो यहाँ पे print हो जाए गा same वो ही जो हमने x में लिखा था ठीक हो गया अगर मैं यहाँ पे कॉमा लगा के इसके अंदर लिखता हूँ oranges then see what happens तो आप देखें कि यहाँ पे हमारे पास fruit basket के अंदर mangoes and oranges दोनों आ गए है ठीक है लेकिन उनकी तरतीब change हो गई है अगर मैं यहाँ पे इसको ऐसे कॉमा लगा के लिखता हूँ then you will see mangoes, oranges इसका मतलब है यह एक ही string है लेकिन इसके साथ यह इस तरीके से presentable हो रहे है ठीक है variables के लिए मैं आपको बता रहा हूँ तो जब आप fruit basket को 8 से replace करेंगे और string का निशान मिटा देंगे तो आपके पास fruit basket 8 की आ जाएगी ठीक है कितने फल है या कितने fruits हैं आपके fruit की basket में वो 8 है तो यहाँ पे number show हो जाएगा अगर आप fruit basket की type देखना चाहें तो यहाँ पे type लिखेंगे और यह आप देखें यहाँ पे अभी हमारे पास integer class आ जाएगी ठीक है लेकिन हमने print नहीं किया fruit basket को उसके लिए हमलादा लिखे देते है fruit basket तो यह हमारे पास real life example आगी fruit basket में जो भी लिखेंगे उसके type और इस तरीके से हमारे पास उस variable की class भी आ जाएगी ठीक है और अगर आप यह देखें कि मैंने यहाँ पे fruit basket को 8 define की है लेकिन मैं यहाँ पे लिखता हूँ fruit basket is equal to 15 तो हमारे पास क्या चीज़ यहाँ पे print होती है और class क्या आती है let's see तो हमारे पास जो 15 है वो print हुआ है और जो हमारे पास class आई है वो इसकी string और integer यह दो classes आई है ठीक है अभी string किसकी class आई है और integer किसकी आई है आपको यहाँ से मैं इतना comment आउट करता हूँ ठीक है और जब हम दुबारा से इसे run करते है then you can see exactly यह integer class है इसकी fruit basket की और इसमें print करके हमने 15 ले आए है लेकिन अगर मैं यहाँ पे mangoes दुबारा लिखता हूँ तो आप देखें के पहले 8 थी class ठीक है लेकिन जब मैंने mangoes लिखा तो वो update होके mangoes हो गई 8 से अगर मैं mangoes को comment out कर दूँ यहाँ से यानि code में run ना करूँ then हमारे पास class जो है वो 8 है लेकिन जैसे ही मैं इसको comment in करता हूँ हमारे पास mangoes यहाँ पे आ जाते है तो इसका मतलब है कि जैसे जैसे आप नीचे को जाते जाएंगे अगर उसी object में कुछ changes करते हैं तो वो यहाँ पे update होती जाएंगी ठीक है अब आप देखें कि अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ del मतलब delete कर दो किसको fruit basket को तो मैं कुछ भी run करता हूँ तो यहाँ पे यह हमें error दे देगा कि यहाँ पे कोई भी आपका fruit basket का कुछ parameter define नहीं है क्यों मैंने यहाँ पे fruit basket को art का नाम दिया यहाँ पे mangoes दे दिया इसमें ठीक है और फिर fruit basket को मैंने delete कर दिया इसका मतलब है यह उपर वाले दोनों function null होके इस function ने उपर वाला function delete कर दिया तो पीछे हमारे पास यह वाले बचे यह वाले बचने का फाइदा क्यों नहीं है क्योंकि हमारे पास fruit basket ही नहीं है तो उसको हम किस तरीके से present करेंगे तो यह सिर्फ आपको समझाने के लिए कि उपर से नीचे को line number जैसे increase करते है वैसे वैसे हमारे जो है variables वो update होते जाते हैं आगे से आगे ठीक है यहां तक आपको clear है तो आप comment section में fruit basket जो है वो type करते है मुझे पता है कि मैं आप लोगों के से बहुत request कर रहा हूँ कि आप कभी ये type कर दें कभी वो type कर दें लेकिन इसकी बहुत बड़ी reason यह है कि मैं चाहता हूँ आप लोग साथ साथ practice करें अगर आपने यहां तक practice कर लिया that's great अगर नहीं की तो इस वीडियो को यहीं पर pause करें और दुबारा से इस वीडियो पर आएं और chapter number 6 पर फिर चलते हैं जी तो अब चलते हैं जी हम chapter number 6 पर again यहां पर हम new chapter यहां पर बनाएंगे 06 का नाम देता हूँ मैं उसे यहां पर हम लिखते हैं input अंडर्सकोर वेरियेबल्स input वेरियेबल्स क्या होते हैं मैंने again यहां पर dot py नहीं लिखा आपको मैं दोबारा बार बार याद करा दूँ dot py ज़रूर लिखना है उसके बाद हमारी python की file जो है वो बनेगी input वेरियेबल्स क्या होते हैं और इनको हमने कैसे देखने है ठीक है मैं यहां पर fruit basket दुबारा यूज करता हूँ ठीक है fruit basket यूज करने के बाद is equal to लगाया define किया मैंने एक वेरियेबल को और इस वेरियेबल को define करने के बाद मैं यहां पर simply क्या करता हूँ कि यहां पर मैंने लिखा mangos ठीक है और फिर मैंने किया इसको print fruit basket को तो आप देखें कि जब मैं इसको run करता हूँ वो simply mangos यहां पर print कर देते हैं लेकिन what if we ask our consumer या जो भी software को use कर रहा है या जो program को use कर रहा है कि आपको कौन सा fruit पसंद है ठीक है हम क्या कर सकते हैं ठीक हो गया तो हम यहां पर input function को input function को use करेंगे कैसे मैं यहां पर लिखता हूँ fruit basket is equal to ठीक है यहां पर मैं input function लगाता हूँ लगाने के बाद bracket में string में मैं question पूछता हूँ के which is your favorite fruit ठीक है यह पूछा मैंने और फिर मैंने फिर बाद में यहां पर print कर दिया fruit basket ठीक है इसका मकसद यह है के यहां पर हमें एक program बना रहे हैं के एक दुकान दार है वो पूछ रहा है के कौन सा आपका favorite fruit है ठीक है वो पूछने के बाद वो fruit की basket में उसे डालता जाता है आप यही समझ लें के हमने यहां पर पूछना है के what is your या which is your favorite fruit या इसमें what भी कर सकते है as you want क्योंके हम उर्दू और हिंदी में देख रहे हैं इसको तो आपका जैसे दिल करें आप इस तरीके से कर सकते हैं तो मैं इनको comment आउट कर रहा हूँ अभी और यहां पर इसको run करता हूँ then you see here what is your favorite fruit के बाद यहां पर प्रोग्राम आपका रुख गया है और वो आपसे पूछ रहा है ठीक है तो हम यहां पर लिख देते हैं mangoes ठीक है जैसे मैंने mangoes को लिखने के बाद enter किया यहां पर mangoes print हो गया ठीक है अब इसको थोड़ा सा और हम interesting बनाते हैं कैसे what is your favorite fruit के फोरण बाद आप देखें कि यहां पर बगएर space के यह start हो जाता है ठीक है तो अगर हम यहां पर इसे space दें तो आप देखें कि space के बाद यहां पर आ रहा है what is your favorite fruit मैं यहां पर अब लिखता हूँ mangoes mango लिख देता हूँ simple तो आप देखें कि यहां पर mango print हो जाता है apple लिख दें तो वो print हो जाएगा ठीक है यहां पर लिखता हूँ apple तो यहां पर apple print हो जाएगा तो इसका मतलब है कि यहां पर हमने question पूछा तो यहां पर यह print हो गया अभी इसी तरह input function का एक और second stage input function उसे बोलते है input function of second stage यह मैंने खुद से नाम दिया आपको समझाने के लिए यह simple है ठीक है अब यहां पर हम क्या करते हैं हम simply लिखेंगे name is equal to input input function लगा है यहां पर हम string में लिखते हैं what is your name लिखने के बाद space दी तो यहां पर हमारे पास इसका नाम वाला function बन गया ठीक है मैं यहां पर नीचे लिखता हूँ print मैं इसके यहां पर देता हूँ greetings का बनाते है greetings का एक object बनाने के बाद यहां पर लिखते हैं जी hello ठीक है hello लिखते हैं यहां पर तो आप देखेंगे कि यहां पर greetings के बाद क्या होता है अभी हम यहां पर print करते हैं combination of name और greetings तो greetings हमेशा पहले आती हैं मैं यहां पर greetings जो है उसे print करता हूँ ठीक है फिर कॉमा लगाने के बाद मैं name को print कर देता हूँ let's see हमारे पास क्या होता है हम इस function को comment out कर रहे हैं अब और हम run करते हैं क्या बनता है हमारे पास वो बूच रहा है what is your name मैं कहता हूँ Ammar enter करता हूँ तो वो मुझे कहता हेलो Ammar ठीक हो गया तो simple सा हमने command लिखी हेलो Ammar उसने कह दिया अब यह second stage function है आप इसी function को एक और तरीके के साथ कर सकते हैं वो क्या है कि इसको मैं comment out कर देता हूँ बलके मैं ऐसा करता हूँ कि यहां से मैं इतने function को comment out करता हूँ copy करने के बाद मैं यहां पे आपको another way of stage to function stage to input function कौन सा है दूसरा way मैं यहां पे paste करने के बाद आपको यह greetings जो है हम यहां से remove कर देंगे print करने के बाद यहां पे string में हम लिखेंगे hello ठीक है hello के बाद यह लगा देंगे और फिर name आजाएगा ठीक है let's see क्या होता है मैंने run किया हो कहता what is your name मैंने amar लिखा नहीं यहां पे नहीं लिखना यहां पे लिखना है terminal में amar then it says hello amar ठीक है तो same वही चीज़ है लेकिन तरीका different हो गया यहां पे तो इस तरीके से हम input function को use कर सकते हैं ठीक हो गया अभी यहां पे एक और इसको third stage function पे use करते हैं third stage input function अब इसमें आप तीन question बनाते हैं ठीक है सबसे पहले हम question बनाते है name का मैं यहां पे लिखता हूँ input function और question पूछना है हमने what is your name space डालता हूँ हमेशा था कि उसको जो हमारा user है उसे पता चले कि space में यहां पे हमने name add करना है आप देखते होंगे कि different google forum पे या जो भी website बनी होती है उसमें कुछ इस तरीके से input आपसे मांगी जाती है ठीक है id क्या है password क्या है तो वो इसी तरीके से बनते हैं लेकिन वो बहुत complex चीज है लेकिन आप उसे हम आगे discuss करेंगे अब हम थोड़ा सा complexity की तरफ जा रहे है ठीक है तो आपसे मेरी request के साथ साथ practice करें अगर आपको speed ज्यादा लग रही है तो pause करें video को देखें practice करें reverse करें forward करें और अपने तरीके से practice करें and फिर हम age का function यहां पे लगाते हैं मैं यहां कहता हूँ input फिर यहां पे पूशता हूँ how old are you? ठीक है? how old are you? ठीक है? इस function को लिख दिया फिर मैं कहता हूँ यहां पे greetings का function लिख दिया greetings input बलके यहां पे हमने खुद से greetings डालनी हैं तो मैं इसको hello कर देता हूँ ठीक है? और इस तरीके से छोड़ देते हैं हमारे पास तीन input parameter बने गे अब जब हमने name पूछने हैं तो उसको print भी तो करना है न print की sequence यह होगी पहले greetings आ जाएंगी comma फिर name आ जाएगा ठीक है? comma फिर यहां पे हमें एक message print करना चाते हैं ठीक है? यहां पे message print करते हैं You are still young ठीक है? अब आप देखें कि क्या होता है इस code में इसको मैं comment out करता हूँ यहां पे हम third stage input function जो है उसे run करते हैं उसने पहले मेरा पुछा नाम What is your name? मैं कहता हूँ Ammar ठीक है? How old are you? मैं अपनी original age नहीं बता रहा है मैं यहां पे simply रिख रहा हूँ 18 years old run किया वो मुझे कहता है Hello Ammar You are still young ठीक है? तो यहां पे हमने इस तरीके से इसको लिख लिए अब आप देखें कि आप अगर चाहते हैं कि Hello Ammar के बाद You are still young के यहां पे कुछ enter वगएरा या कुछ भी ऐसा वैसा आए You can use different things ठीक है? मतलब मैं यहां पे चाहता हूँ कि You are still young के पहले space आए ठीक है? या कॉमा आए तो मैं क्या करूंगा? कॉमा यहां पे लगा दूँगा सभी हो गया तो आप देखते हैं दुबारा Ammar How old are you? 18 You are still young कॉमा ने के बाद Hello Ammar, कॉमा You are still young तो आप ऐसे भी कर सकते हैं कि यहां पे कॉमा लगाने के बजाए आप इसके साथ भी एक कॉमा लगा सकते हैं लेकिन डिपेंड करता है कि आपने किस तरीके से इसे यूज़ करना है तो इस तरीके से चीजें आप सारी देख सकते हैं तो यह था हमारा Input Variables के बारे में सारा कुछ और मेरे उमीद है कि आपको इतना समझ आया होगा अगर आपको यह सब कुछ समझ आ गया है तो Comment section में आप Input Underscore Amar जरूर लिखें ठीक है Input Underscore Amar और साथ में यह भी लिखने You are still young इससे मुझे motivation मिलेगी कि मैं अभी young हूँ और मैं आप लोगों के साथ और दूर तक coding में जा सकता हूँ Input से related कोई भी आपका question है तो आप नीचे Comment section में लिख सकते हैं हम अब चलते हैं अपने next chapter में chapter number 7 chapter number 7 जो है हमारा वो related है conditional logical operators के ठीक है logical conditional या conditional operators के conditional logic conditional logics मैं कह देता हूँ इसे 7 number पे इसको मैंने dot pi करना है दुबारा से इसे dot pi करते हैं अब इस पे चलते हैं कि ये क्या चीज है conditional logics पे जाने का क्या मक्सद है let's see ठीक है इसमें हम कुछ operators use करते हैं equal to का operator है double equal फिर अगला operator है less than उसको हम शो करते हैं इस तरीके से फिर आ जाता है greater than उसको हम शो करते हैं इस तरीके से ठीक है फिर आ जाता है less than and equal to इसको मैं थोड़ा सा एक line में कर लूँ साथ साथ tabs दबार हूँ मैं तो ये line में आ रहे हैं तो यहाँ पर less than and equal to इस तरह हम लिखते हैं और फिर greater than and equal to हम लिखते हैं इस तरीके से ठीक है तो ये हमारे पास कुछ operators है और अगर हम ये equal to का function है तो यहाँ पर हम not equal to इसको हम लिखते है exclamation mark and equals ठीक है तो यह logical operator है logical operator या true होते है या false होते हैं ठीक है तो logical operators are either true or false or yes or no or zero or one तो या तो हमारे पास true false आते हैं या zero one आते हैं yes or no आते हैं ठीक है तो different किसम के logical operators हमारे पास मुझूद है ठीक हो गया यहाँ तक आपको पता होना चाहिए और मैं उमीद करता हूँ कि आपको basic mathematics आती है यहाँ पे और यह operators का पता है यह बहुत simple सी चीज़ी है ठीक है यह मेरा question है यह आपने मुझे तो पूछ लिया मैं कहाँ दूँगा हाँ 4 4 के equal है लेकिन हम python को कैसे पूछेंगे python को पूछने के लिए हमें लिखना पड़ेगा print इसके अंदर लिखना पड़ेगा 4 double equal to 4 और जब हम इसे run करेंगे तो यह हमें बताएगा yes true 4 4 के equal है ठीक है अगर मैं कहता के 4 is equal to 4 तो इसका मकसद कुछ और था जब मैं इसे run करता हूँ यह हमें syntax error देता है ठीक है equal to हम use करेंगे double equal to जब use करते है इसका मतलब है 4 is equal to आप यह समय लें यह is है यह equal to है ठीक है 4 के तो अगर मैं कहूँ के 4 is not equal to 4 मैं घलत कह रहूँ हमें दो पता है लेकिन python हमें कैसे बताएगा false कह के ठीक है true या false सही हो गया तो आपको यह दो operator समझ आगे होंगे print यहां बहुमें मैं लिखता हूँ 4 is not equal to 4 तो यह हमें false कह देगा अब अगर हम तीसरी चीज़ चेक करते है वो है कि 4 is greater than 3 ठीक है इसको जब हम run करते हैं आप देखें कि तीसरी हमारे पास जो चीज़ है यह पहला true है दूसरा false है तीसरा हमारे पास true आ रहा है कि 4 तीन से बड़ा है ठीक है फिर हम logical operator जो use करते है वो use करते है कि 3 is less than 6 3 is less than 6 तो यह भी हमें कहेगा true है अगर मैं यहां पह कहूं 3 is greater than 6 तो आप देखें यह हमें false कह देगा तो इस तरह के से true false यहां पह चलता रहेगा मैं कहता हूं print 3 is less than equal to 5 ठीक है तो आप देखें यह हमें कहता है true equal to को further समझने के लिए less than equal to further समझने के लिए हम later on advanced stages पे देखेंगे इसका मकसद क्या है ठीक है greater than equal to के लिए भी हम यही use करेंगे 5 is greater than equal to 4 तो यह हमें true देगा ठीक है क्योंके हम is equal to नहीं कह रहे और यहां पे हम greater than equal to कह रहे है अभी mathematics की जुआन में यह कुछ और है लेकिन logical operators की जुआन में थोड़ा सा differ करता है इनका utilization जो हम later stages पे देखेंगे मैं आपको जो है ज्यादा चीजों के साथ अभी क्या है उसे कहते हैं अभी logical operators की application कहां पे है application of logical operators logical operators की जो application है वो यह question में है के एक question है कि मेरा जो छोटा भाही है वो school में जाना चाता है ठीक है और उसकी age जो है वो 4 साल है लेकिन school वाले कहते हैं कि जब तक यह 5 साल का ना हो जाए तब तक school नहीं आ सकता तो इस formula को हम किस तरीके से utilize करेंगे python से कैसे पूछेंगे कि क्या वो school जा सकता है या नहीं तो मैं यहां पर लिखता हूँ हमाद underscore age is equal to मैं यहां पर लिखता हूँ 4 age underscore at school age at school 5 ठीक है minimum age इसको कर देते हैं या age at school 5 है अब मैं पूछना चाहरा हूँ print करो क्या हमाद की age equal है school जाने वाली age के ठीक है तो अगर तो यह हमें कहेगा true तो हमाद school जा सकता है otherwise हमाद school में नहीं जा सकता इनको मैं comment out करता हूँ और यहां से इसको run करते है ठीक है तो यह यहां पर कहता है false यानि के हमाद school नहीं जा सकता क्यों? क्योंकि उसकी age इस age के equal नहीं है तो इस तरीके से हमारे logical operators चलते हैं अक्सर आपने देखा होगा कि जब आप कोई भी Netflix पे movie देखते हैं या Amazon Prime पे या कहीं पे movie देखते हैं तो वहां पे age restriction लिखी होती है के are you 12 years old, are you 16 years old या are you 18 years old तो वो इनी parameters के base पे सारी लिखी होती है तो ये strings वहां पे भी काम आती है ये input function ये logical operators जो हैं ये वहां पे भी काम आते हैं तो ये इस example से आपको clear हो गया होगा कि हमने किस तरीके से conditional operators को use करना है इसकी एक और example मैं देता हूँ कि हमाद की age 4 बताने की बजाए मैं यहां से ये इतना सारा copy करता हूँ और इसको एक और तरीके से लिखते हैं कैसे लिखते हैं input, operator and logicals दोनों को use करते हुए मैं यहां पे age at school 5 है ठीक है, अब मैं पूछता हूँ what, यहां पे हमाद की age पूछता हूँ और मैं यहां पे input parameter डालता हूँ और जो चीज हमने पहले खुद से define की थी वो user से पूछते हैं कि age कितनी है जिसने school जाना है how old is हमाद ठीक है, how old is हमाद ठीक है, input लिखने के बाद हमाद age is equal to उसको मैंने print करके logical operator यूज कर लिए है यहां पे हमने input function यूज किया है और यहां पे यह input operator नहीं है, input function है और logical operator है हमने यहां पे input function यूज किया और यहां पे logical operator यूज किया अब हम इस formula को run करते हैं यह छोटा सा script है, तीन लाइनों का age जो है 5 है, वो अरड़ी आगी, how old is हमाद अगर मैं यहां पे 5 लिकूँ और enter करूँ तो वो कह देगा false, क्यों, वज़ा क्या है उसकी वज़ा यह है कि how old is हमाद, मैंने बताया 5 और यहां पे हमाद age is equal to age at school अभी हमने क्या किया है यहां पे हमने input के बाद जो function हमारे पास आया है हमाद age का, उसकी type चेक करनी है, ठीक है? फिर हमें पता चलेगा कि क्या चीज़ है, क्या मसला हुए यहां पे print किया underscore age print, sorry यहां पे लिखेंगे type इसके अंदर parentheses में हमाद age तो अगर हम सिरफ इसको run करना चाहेंगे तो हम देखते हैं कि यहां पे class उसकी string आ रही है तो हमारे पास जो class है, यह numeric होगी, तो आगे काम चलेगा, तो मैं क्या करता हूँ हमाद age, ठीक है is equal to तो हमारे पास हमाद age आगी, अब क्या करेंगे हम हमाद की age को यहां पे int function के साथ हमाद age, इसको convert करेंगे let's see, अब हमारे पास क्या होता है print, how old is हमाद, 5, enter किया, तो आप देखेंगे, यहां पे true आ गया, क्यूंके हमने हमाद की age यहां से, string से int में convert कर दी ठीक हो गया, तो हमारे पास जो input आई, उसको हमने string से integer में convert किया, class change की, उसकी class हमारे पास, अब int आगे पहले हैं, हमारे पास जब यह नहीं थी, तो हमारे पास error आ रहा था, कि यह false है, let's see, यह देखें, यह पास, हमारे पास अगर 5 लिखते हैं तो हमारे पास string आ रही थी, जो false कहा रहा था, इसका मतलब 5 भी डालते थे तो वह string में आ जाता था, मतलब कहने का यह, जब हम five लिखते थे, तो वो five इस तरीके से नहीं, बलके इस तरीके से आता था, जो string की शकल में आ रहा था, ठीक है तो हम इस तरीके से convert भी कर सकते हैं, conversion कैसे करने हैं इसके बारे में हम further भी देखेंगे, और convert, input लिखें ताके मुझे समझ लग जाए, कि यहां तक आपने देख लिया है अभी हमारा जो आठावा चेप्टर है इसका नाम conversion है, या हम इसे type conversion कह देते हैं, ठीक है जैसा कि हमने पहले देखा कि हमारे पास types हैं different किसम की, तो हम दुबारा से देखते हैं कि कौन-कौन सी types हमारे पास मुझूद है, for example x जो है, हमारे पास एक number है जिसको हम 10 कह देते हैं y भी हमारे पास एक number है जिसको हम 10.2 कह देते हैं और हमारे पास z भी एक number है, जिसे हम simply hello कह देते हैं, ठीक है अब ही आप देखेंगे यह तीनों हमारे पास नमबर है दो हमारे पास नमबर हैं तीसरी हमारे पास स्ट्रिंग है अब हम क्या करते हैं हम देखते हैं print और type और इसके अंदर हम x लिखते हैं तो जब हम यह print करते हैं तो you can see कि जो x की type है वो है integer ठीक है जब हम यहीं पे y लिखते हैं तो y की type जो है वो है हमारी float ठीक है यहाँ पे यह जो है यह है integer यह है float float जो भी decimal points के साथ है और फिर यह है हमारे पास string नहीं मेरे पे यकिन तो यहाँ पे z लिखके print करें तो आप देख सकते हैं यह इसका नाम है string ठीक है z का अब हम क्या करते हैं मैं print को ऐसे रहने देता हूँ यहाँ पे x को मैं equal to कर देता हूँ x multiplied by y के मतलब हमने एक integer को float के साथ multiply कर दिया ठीक है जब हम multiply करते हैं तो फिर उसकी x की class देखते हैं क्या है ठीक है for example हम इस code को run करते है तो आप देखें कि यह class float हो गई है क्यों x 10 था उसको हमने एक float के साथ multiply किया है जो उसके बाद आ रहा था तो यह class हमारे पास float हो गई है ठीक है class जो है हमारे पास y की float हो गई है अगर हम यहां पे y को number कर दें integer कर दें और इसको float number कर दें then हम देखते हैं कि x की जो class है वो क्या होती है तो आप देखें कि अभी भी float ही है इसका मतलब है कि जो float number है यह priority पे है ठीक है लेकिन हम इसको दुबरा से चेक करते है y को x by y करते है तो आप देखते है y की class क्या है तो यहां पे आप देखें float आ रहा है इसका मतलब यह है कि आप किसी भी integer को जब एक float number के साथ multiply करते है तो वो जो है वो float number में convert हो जाती है उसकी class लेकिन जब हम plus करते है let's see फिर क्या बनता है ठीक है तो आप देखें कि यह फिर भी float बनेगा क्यों float बनेगा उसकी वज़ा है क्या वज़ा है print यहां पे x भी print करके देखते है या इसको मैं इस तरीके से लिखता हूँ यहां पे x प्रिंट करने के बाद कॉम लगा के type of x भी आ जाए ठीक है तो आप देखें कि यह इतना लिखने के जरूरत नहीं है x यह आ गया type of x is उसके बाद उसकी type आ जाएगी यहां पे कॉम आएगा ठीक है तो आप देखें 20.2 जो है यह x आ गया type of x is class float ठीक है अब आप यह देखें इसका मतलब यह है कि 10 प्लस 10.2 हमारे पास 20.2 हो जाता है जो और रड़ी float है तो इस तरीके से आप इसको convert कर सकते हैं जब आप यह वाला function use करते हैं इसको बोलते हैं हम मुश्किल सा नाम है implicit conversion implicit type conversion ठीक हो गया अब आप देखें implicit का मतलब है कि अंदरूनी तोर पे उसको multiplication या कोई भी हमने तरीके कार से कर दिया दूसरी type होती है explicit type conversion उसमें हम क्या करते हैं वो अब देख लेते हैं जैसा कि हमने पहले देखा कि जब हम यहां पर पूछते हैं age इसको input variable देते हैं उसके अंदर लिखते हैं what is your age ठीक है जब हम किसी से उसकी age पूछते हैं then हम print करते हैं type को age की type को ठीक है ठीक है तो क्या होते हैं मैं ये पिशे वाला सारा comment आउट करता हूँ ताकि आपको समझ आए कि मैं यहां पर क्या कहना चाहरा हूँ इसको मैं जब run करता हूँ तो वो कहता है what is your age मैं कहता हूँ 18 enter किया तो वो कहता है class इसकी string है how is it possible कि number की class string हो जाए ये तो integer होनी चाहिए थी तो अब हमने क्या करना है यहां पर जैसे मैंने पिछले chapter में आपको बताया कि age को हमने integer में convert कर देना है या तो हम यहां पर लिख देंगे integer age ठीक है then हम जब इसको type करते हैं 18 तो आप देखें कि यहां पर इसकी class या type change हो चुकी है integer में इसको इस तरीके से लिखने की बजाए आप input के बाद यहां पर भी age के बाहर भी int की लगा सकते हैं type let's see यह काम करता है यह नहीं what is your age मैं कहता हो 18 then it's saying integer तो इसका मतलब है इस तरीके से भी काम कर जाएगा और इस तरीके से भी कर जाएगा जैसे आपको बेहतर लगता है लेकिन यहां पर एक मसला है age जो हमने input किया वो print नहीं हो रही तो हम क्या करेंगे इसके पीछे भी यहां पर age comma type integer age यह भी लगा देंगे simple is that यहां पर मैं 18 एड़ करता हूँ तो यह 18 आ जाएगा और class उसकी integer आ जाएगी ठीक है तो यह हम इस तरीके से integer को इसमें convert कर सकते है अभी अगर age मैं same formula में यहां पर 18.5 लेखता हूँ तो आप देखें यह कहता है invalid क्यों उसकी वज़ा क्या है उसकी वज़ा यह है what is your age के बाद जब integer में उसको float को convert करता है तो क्या होता है look यहां पर 18.5 की तो हमारे पास वो यह कह रहा है invalid letter error for integer with a base 10 ठीक है तो यहां पर अगर हम इसे float करेंगे इसको हम float कर देते हैं then you will see के 18.5 और यहां पर class float आगी तो इसका मतलब है कि integer जो है वो point वाले numbers को convert नहीं करता float integer के अंदर तो आपने कहा करना है यहां पर type जो है float use करना है ठीक है अगर आप 18 को as a string लिखना चाहते है जो already है तो उसके लिए भी आप यहां पर str का function use करके उसे string में convert कर सकते है ठीक है तो यह देखे मैं यहां पर लिखता हूँ what is your age वो पूछ रहा है मैं कहता हूँ 18 तो यहां पर उसको string में convert कर देगा ठीक है लेकिन हमारा जो literally यहां पर meaning है वो यह है कि integer में age show होनी चाहिए जो हम यहां पर 18 लिखते हैं उसके class integer आने चाहिए लेकिन हम इसी example को आगे फर्दर देखते हैं यहां पर पूछते हैं name ठीक है तो यहां पर हम कहते हैं what is your name ठीक है name का पूछने के बाद हम यहां से print यहां पर age को name से change कर देते हैं और यहां पर name लिखते हैं और यहां पर भी name लिखते हैं आपको समझ आ रही है कि मैं क्या करूँ मैं name is equal to input मांगा उससे और फिर उसके बाद print name किया और type यहां पर string कर दूँगा और ready string है लेकि मैं दोबरा से स्ट्रिंग भी कर सकता हूँ let's see क्या होता है मैं इसको comment out कर रहा हूँ comment out करने के बाद इसको start करते हैं what is your name मैं कहता हूँ ammar class वो कह रहा है कि string है ammar नाम है और class string है अगर मैं इसको integer करता हूँ then क्या होता है let's see what is your name ammar तो वो कहता है कि little meaning इसका खराब हो रहा है अगर मैं अपने name को for example जैसे ellen musk ने नाम रखा है मैं इसको 18 कह दूँ या something like that कह दूँ तो वो integer में convert हो जागा तो ये python को नहीं पता कौन सा question पूछना है ये आप उसे बता रहें कि question क्या है और उसका little meaning क्या है तो आपने program को इस तरीके से design करना है कि integer और string अपनी सही जगा पे वहाँ पे आपको पता चले हम further on जो है अपने आने वाले sessions में जब हमारे पास advanced level का course आएगा उसमें देखेंगे कि आप किस तरीके से different किसम की data types को further आगे convert कर सकते हैं और इस chapter के खतम होने के बाद आप से request है कि आप यहाँ पे type underscore conversion जो है वो comment section में लिखते हैं मुझे पता है बहुत सारे comments आपके नीचे आ रहे होंगे लेकिन उसका फाइदा ही है कि आप follow up दे रहे हैं next chapter में मिलते है अब चलते हैं अपने chapter number 9 की तरफ जिसका नाम है if, else and alif statements ठीक है इसको फिर मैंने rename करना है आप start में इसको dot py कर लिए गरे तो ये हमारे पास आ जाएगी अब हम देखते हैं कि कहां पे हम ये तीन चीज़ें use कर सकते हैं जैसा कि मैंने बताया पहले कि for example एक मिसाल है कि school जाने के लिए जो age है required age age at school और जो हमाद की age है जो मेरा चोटा भाई है वो है चार सार ठीक हो गया अभी हमारा question ये है question ये है can हमाद go to school ठीक है अब हम इसको चेक करने के लिए यहां पे लिखते हैं if statement ठीक है जिसमें क्या होगा if if लिखेंगे हम लिखने के बाद हम अगले चीज़ लिखेंगे हमाद age is equal to double equal का sign लगा आगे conditional operator है required जब मैं ये लिखूँगा तो पूरा पूरा object हमारे पास आज़ेगा इस पर click करूँगा is equal to this then colon का sign यूज़ करूँगा वो use करने के बाद जब मैं enter दबाऊँगा तो इसका मतलब है कि ये code यहां से आगे intended हो गया है intended code का मतलब यह है कि इतनी space आगी है इसका मतलब है ये जो early line हो गया वो इसी code का हिस्सा है यहां पर मैं लिखता हूँ print करें हमाद can join the school ठीक है ठीक है अब हम इसे run करते हैं code को ठीक है जितनी मर्ज़े आप spaces डाल दें यहां पर code उतने ही run होगा जिस तरह होना है क्योंकि spaces doesn't matter यहां पर if we लिखने तो आप यहां पर एक space डाले इसको मैं run करता हूँ तो आप देखें कि हमारे पास एक syntax error आ रही है कौन सी कि line 1 characters let me see क्या मसला यहां पर string हमाद एज 4 is equal to required age at school 5 5 4 5 6 6 6 8 9 10 10 अच्छा यहां पर मैंने naming में यह नहीं करना चाहिए था let's see अगर आप काम करता है बिलकुल तो उसकी naming में मसला था आप देखें कि यहां पर हमाद की age है 4 साल और required age at school है 5 साल question यह है can हमाद go to school तो उसको ask करने के लिए हमने question को पूछने के लिए if statement use की और यहां पर लेका हमाद age double equal to is equal to the required age इसका मतलब है कि required age school में जो है अगर इसके equal हमाद की age है if this statement is true then print this ठीक है इसका मतलब यह है कि अगर हमाद की age required school की age के बराबर है तो यह print करते है ठीक है जब हम इसे run करते हैं तो यहां पर कुछ भी print नहीं होता क्यूं? क्यूंके यह एक false statement हम लिख रहे हैं कैसे हमाद की age चार साल है लेकिन required age at school 5 years है यहां पर इसको चार की बज़ाए अगर मैं 5 करता हूं और इसे run करता हूं you can see हमाद can join the school तो इसका मतलब है कि जब आप if statement लिखते हैं तो उसके बाद अगर यह condition पूरी ना हो तो आपको यह भी बताना चाहिए कि अगर यह नहीं पूरा होता कुछ और है तो आप यह print करते हैं for example अगर हमाद की age इसके बराबर नहीं है तो आप यहाँ पे else लिखें else लिखने के बाद colon लगाए colon लगाने के बाद आप यहाँ पे लिख सकते हैं print हमाद cannot go to school अब आप इसको print करते हैं तो देखते हैं तो आप देखें यहाँ पे statement आ रही है हमाद cannot go to school इसका मतलब है कि अगर हमाद की एज इसके एकल होती तो ये प्रिंट होता अब एकल नहीं है तो ये प्रिंट हो रहा है तो if और else की statement का ये मकसद है अगर हम यहाँ पर again change करें और हमाद की एज 5 years कर दें उसकूल में 5 सार रिक्वायर है तो यहाँ पर आप देखें हमाद करें join the school ये तो होगे हमारे पास दो conditions अगर हम एक और condition इसमें add करें कि अगर हमाद की age जो है वो 10 साल है तो हम क्या करेंगे यहाँ पर तो आ रहा है कि हमाद cannot go to school ठीक है या तो हम इसको लेक्ट सकते हैं या तो वो school नहीं जा सकता और should join higher school higher classes यहाँ पर लिखके हम ये एक comment दे सकते हैं लेकिन हम तीन conditions को भी यहाँ पर यूज कर सकते हैं दूसरी condition कौन सी है पहले उसको देखते हैं कि if हमाद age is equal to required age at school then ये प्रिंट हो ठीक है otherwise हम एक तीसरी condition भी ले आते हैं जिसे हम alif बोलते हैं इसका मतलब है else if ठीक है else if का मतलब ये है कि हमाद की age अगर greater than ठीक है required age at school है तो क्या होगा फिर हम प्रिंट करें यहां पे हमाद is यहां पे लिखता हमाद should join college या higher secondary school सिर्फ एक example है ठीक है यह हमारा kinder school है kindergarten school है जिसमें हमाद की age अगर 5 साल होती तो वह join करता लेकिन हमारे पास यह conditions आगी हैं अगर हमाद की age 5 साल है तो आएगा comment हमाद can join the school यहां पे हम थोड़ा सा ट्विस्ट दे दे देते हैं congratulations हमाद can join the school और इसके आगे हम period लगा देते हैं full stop else if अगर हमाद की age required age से ज्याद है मतलब 5 से ज्याद है अगर 5 के equal है तो यह print हो जाएगा 5 से ज्याद है 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 20, 25 जो भी है then यह print हो जाएगा अगर यह दुनों conditions ही नहीं पूरी होती तो फिर यह print हो जाएगा और इसमें से हम निकाल सेते हैं यह वली चीज़ ठीक है let's see क्या होता है अब मैं print करता हूँ तो यहाँ पे आ रहा हमाद should join higher secondary school क्योंके यहाँ पे 10 है मैं यहाँ पे 3 लिख देता हूँ let's see क्या होना चाहिए यहाँ पे तीन लिखा तो वो कह रहा है कि जी हमाद cannot go to school तो आप यहाँ पे देखें क्यों नहीं जा सकता क्योंके हमने else statement में लिखा है कि 5 या 5 से ज्यादा है तो ठीक है अगर कम है तो यह वाली statement print हो जाएगी अब अगर मैं यहाँ पे 8 साल लिखता हूँ या 10 साल लिखता हूँ या यहाँ पे मैं 15 लिख देता हूँ ठीक है लेट सी नाओ इस सेंग हमाद शुट जॉइन हाईर स्केंडरी स्कूल तो else if statements का यह मकसद है यहाँ पे आप जितना दिल करता है आप अतनी if statement लगा सकते है यहाँ पे एक और अगर दो साल है हमाद की एज तो यहाँ पे प्रिंट होना चाहिए you should take care of हमाद he is still a baby ठीक है let's see अब क्या होता है हम यह प्रिंट करते है तो हमारे पास आ रहा है महाद शुट जोइन दा हाईर स्केंडरी स्कूल क्योंकि यहाँ पे पंद रहा है अगर मैं exactly यह वाली कंडिशन पूरी कर दूँ इसको अब यहाँ पे equal to two किया हमने तो आप देखें यहाँ पे आ रहा है you should take care of हमाद he is still a baby तो यहाँ पे दो साल से कम दो साल के equal है तो यह हो गया अगर मैं यहाँ पे एक और कंडिशन लगाँ less than or equal to two अब यहाँ पे less than or equal to two आएगा मतलब दो लगाई है तब भी हमारे पास यह वाली age आ रही है अगर मैं यहाँ पे एक लगाता हूँ तब भी आप देखें हमारे पास यह वाला कुमेंट आ रहा है मतलब दो या दो से कम होगी age तो हमारे को आपको हमारे की care करने चाहिए तो यहाँ तक आपको else या if statements की अगर समझ आगी है that's great अगर नहीं आई तो comment section में ज़रूर लिखे please repeat else if statement अगर आपको समझ आगी है else if alif else statements clear यह आप comment section में लिख सकते है अगले chapter में हम मिलते है जहां पर हम discuss करेंगे functions को अब चलते हैं जिए हमारे chapter number 10 की तरफ chapter number 10 और जिसका नाम है functions dot by chapter number 10 में हम functions देखेंगे कि functions क्या होते है और इनका क्या फायता है for example हमने recent या अपने जो पिछले chapter zone में देखा है कि print function हम use करते है और print के अंदर हम लिखते है how old are you या हम लिखते है यहां पर we are learning with amar ठीक है हम इसी function को जब print करते हैं तो यह हमारे पास यहां पे एक दफ़ा we are learning with amar print हो जाता है जब मैं इसे दो दफ़ा प्रिंट करता हूं तो यहां पे यह दो दफ़ा प्रिंट हो जाता है और जब मैं तीसरी दफ़ा प्रिंट करता हूं तो यह तीन दफ़ा प्रिंट हो जाता है तो इस तरह 100 on यह चलता रहता है ठीक है लेकिन जब यही function को मैं छे दफ़ा प्रिंट करता हूँ तो आप देखें कि छे दफ़ा प्रिंट तो हो गया लेकिन अक्सर अकाद हमें अपने जो functions है यानि ये प्रिंट जो है एक function है जो call कर रहा है output में ये वाली string को function का मतलब ये होता है कि जो भी चीज़ आप लिखें वो एक मकसद के तहएत आपको output में show हो जाए ठीक है अभी इसको हम देखते है लेकिन आप देखेंगे कि यहां पे मैंने intentionally ये गलती की जो आपको लग रहा होगा कि मैं spelling mistake कर गया हूँ अगर मैं यहां पे लिखता learning तो मुझे जी लगाना पड़ता अभी मुझे जब इसको मैं print करता हूँ तो मुझे सभी के साथ जी लगाना पड़ेगा लेकिन ये बहुत स्यादा hectic काम है जब आप hundreds of lines of codes के साथ काम कर रहे हैं तो इसको करने के लिए आप simple सा एक function जो है उसे define कर सकते हैं खुद से अब तक आपने सारे packages सारा कुछ देखा जो already चलता आ रहा था ये किसी ने print function जाएए भी define किया हुए इसके बड़े में detail में discuss करेंगे अपने next course में लेकिन इसमें मैं आपको सिर्फ ये बताओं कि functions को कैसे define करने है defining a function ठीक है इसको define करने के लिए सबसे पहले आप जो चीज लिखते हैं वो है def define करने के लिए ये एक function को define करने के लिए एक python की argument है या command है then आप क्या करते हैं function का कोई भी name देते हैं मैं यहाँ पर लिखता हूँ print kodenics तो ये मेरे function का name हो गया तो जैसे आपको पता है जैसे हम print को लिखते हैं उसके बाद हम parenthesis लगाते हैं ठीक है तो इस तरीके से हम इस function को define करने के बाद भी यहाँ पर parenthesis लगाएंगे जब हमारा function यहाँ पर def का function लग गया और print kodenics और ये parenthesis आगे इसका मतलब है कि यह हमारे function का नाम है और यह हमारे function को define करने के लिए हमने एक चीज लगाई है इसके बाद हम लगाएंगे colon enter करेंगे मैं इसको थोड़ा सा zoom in कर लेता हूँ enter करने के बाद आप देखते हैं कि यह line जो है यहाँ से उठके tap function के साथ तो automatically आगे चलेगे जिसका मतलब है कि यह एक ही line of code गिनी जाएगी ठीक है अब यहाँ पर मैं लिखता हूँ यह वाली चीज सारी ठीक हो गया लेकिन इसको लिखने से पहले यह तीन दफ़ा copy करने के बाद paste कर दिया ठीक है इसको भी कि मैं यहाँ से उठा के इसी line में ले आता हूँ ताके एक ही function का हिस्सा बन जाए यह तीनो तो आप देखें कि मैंने एक line में कर दिया तो इसका मतलब है कि यह हमारा जो function है यह define हो गया अब मैं backspace दबा के पीछे जाता हूँ तो इसको define करने के बाद मैं इन सबी को जो है delete कर देता हूँ ताके हम scratch से start करें defining function मैं यहाँ पे जब लिखता हूँ print codanics ठीक है और यह function लगाता हूँ let's see क्या होता है मैंने जब print किया तो तीन दफाँ यह we are learning with amar यहाँ पे print हो गया एक तो यह तरीका है function को define करने का number one फिर number two की तरफ चलते है number two way जो दूसरा तरीका है वो यह है कि आप simply मैं सारे के सारा function यहाँ से copy करता हूँ यहाँ पे paste करता हूँ और इसको यहाँ के बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ text ठीक है text लिखने के बाद यहाँ पे equal to लिखता हूँ और यहाँ पे मैं यह वला सारे के सारा text जो है इसे उठा के एक string variable बना देता हूँ ठीक है यह आपको पता है कि हम function के अंदर nested यहाँ पे text का एक variable बनाया और इसे assign कर दिया ठीक है आप यह देखें कि हमने print codanics का एक function बनाया उसमें text को हमने एक उसी function के अंदर हमने जो है वो एक string बनाई string variable बनाने के बाद हम तीन दफा इसे print कर देते हैं print text ठीक है फिर यहाँ पे print फिर यहाँ पे अंदर इसके text तो हम इस तरह तीन दफा प्रिंट कर देते हैं इसको करने के बाद हम backspace बादेते हैं ताके हम उस function से बाहिर आ जाए आने के बाद यहाँ पे print underscore codanics को जब हम function को यहाँ पे लगाएंगे तो आप देखें कि क्या होता है यह पहला पहला तरीका था function को define करने का यह दूसरा तरीका है आप देखें कि मैं पहले वाले तरीके को comment आउट करता हूँ और दूसरे वाले तरीके को run करके देखते हैं तो आप देखें कि यहाँ पे same चीज जो है वो run हो रही है अगर मैं यहाँ पे लिखूँ कि मेरे पास thousand lines भी है ना print kodanics की और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ in kodanics youtube channel तो आप देखें कि यह automatically change हो जाएगा मैंने सिरफ एक line में changing की और यह सारी automatic changes यहाँ पे आ गई तो यह हो गया दूसरा तरीका function को define करने का ठीक है फिर एक तीसरा तरीका भी है वो कौन सा है कि हमने क्या करने है define करने print underscore kodanics को यह function हमने define किया और इस bracket के अंदर यहीं पे text लिख दिया ठीक है लिखने के बाद enter किया और यहाँ पे print लिखा print के बाद हमने लिखा text इसी तरीके से नीचे भी हमने print text ठीक है फिर दुबारा से print text हम same function को बार बार लिख रहे हैं और फिर इसके बाद हमने print kodanics का function यहाँ पे run करना है ठीक है मैं इसको comment out कर रहा हूँ तो आप यहाँ पे देखें कि यह same जो है हमें क्या कर रहा है कि हमें बता रहा है कि कोई text ऐसा दें इसके अंदर जो हम print करें तो हम अपना text जो है वो यहाँ पे भी लिख सकते हैं कौन सा text यह same text वो ही आर learning python with a mar in codenix youtube channel ठीक है अब जब आप इसको function को run करेंगे तो आप देखें कि सब कुछ यहाँ पे print हो रहा है तो इस तरीके से आपने जो भी चीज तीन दफ़र repeat करनी है वो इस bracket में लिखेंगे तो वो यहाँ पे repetition में already आ जाएगा यह तीसरा तरीका होगए function define करने का same ठीक है अब हम एक और तरीका देखते है और वो क्या है उसमें हम if else statement लगाएंगे defining a function with if alif and else statements ठीक है अब ही हमने क्या करना है हमने एक school education का calculator बनाना है जो हमने पिछली वीडियो में एक calculation की थी यहाँ पे हम क्या करते है simply def का function लगाते है मैं यहाँ पे लिखता हूँ school underscore calculator ठीक है function का नाम मैंने लगा दिया अब यहाँ पे मैं सारे का सारा यह वाला code जो है इसे उठा के ले जाता हूँ ठीक है जो पिछली chapter का code है यहाँ से इसको मैं आगे कर लेता हूँ यहाँ से भी क्योंकि हमने इसको एक line में रखने और यह print को अगले line में लेके जाने मैं सिर्फ एक code में समा रहा हूँ जो मैंने पिछली chapter में आपको बताया था किस तरीके से लाना अब आप यहाँ पे देखें कि हमारे पास यहाँ पे बलके इसको scratch से दोबारा बनाते है scratch से दोबारा बनाते है आपको easy रहेगा यहाँ पे हम कहते है कि एक school calculator हमने बनाने जिसमें हम कि यहाँ पे लिखें age, text ठीक है और यहाँ पे लिखते है if age is equal to 5 ठीक है then क्या करें column लगाने यहाँ पे लिखेंगे print हमाद can join the school ठीक है यहाँ पे लिखेंगे alif जो हमने पिछली statement थी उसे है करेंगे age is greater than 5 यहाँ पे लिखेंगे इसके आगे column लगाने हमने और यहाँ पे लिखेंगे print हमाद should go to higher school ठीक है यहाँ पे लिखेंगे else print हमाद is still a baby ठीक हो गया तो आप देखें कि यहाँ पे हमने एक function define किया जिसका नाम है school calculator अगर age हम यहाँ पे कुछ लिखते हैं तो यह फिर print के बाद यह text आ जाना चाहिए ठीक हो गया अभी text कौन से आना है वो आपको हम दिखाते हैं ठीक है let's see क्या होता है इसमें इस function को मैं यहाँ पे लिखता हूँ school calculator और इसके अंदर मैं लिखता हूँ five ठीक है कॉमा हमाद let's see क्या होता है इसका साथ हमाद कैं join the school क्योंकि मैंने age जो है यहाँ पे five लिखी और वो कहते हैं अगर age five के equal है तो यह वला प्रिंट होगा अब मैं यहाँ पे हमाद की age जो है वो पंदरा लिखता हूँ तो आप देखें हमाद should go to higher school ठीक होगा अगर यहाँ पे मैं इसकी two years age लिखता हूँ हमाद is still a baby ठीक है तो आपने इस तरीके से function define करना है अभी मैंने हमाद का नाम यहाँ से delete किया लेकिन आप देखें कि हमारे पास कोई भी text यहाँ पे नहीं आ रहा तो इसका मतलब है कि अगर मैं यहाँ पे इसको remove करता हूँ और यहाँ पे two रहने देता हूँ then our function is still working तो हमें यहाँ तक आपको समझ आगी होगी इस तरीके से हम define कर सकते हैं किसी भी function को एक function को और हम mathematical operators के साथ define करते हैं वो कैसे करना है defining a function of future future function हमने define करना है यहाँ पे def का function लगाया ठीक है add या इसमें लिख देते है future underscore age ठीक है इसका function हमने बनाया और यहाँ पे हम लिखते है for example age ठीक है यहाँ पे लिखते है कि new underscore age is equal to age plus 20 ठीक है future age मतलब 20 साल बाद हमारी age क्या होगी तो यहाँ पे लिखते है return new age तो इससे क्या होगा हमारा एक function बन गया जिसका नाम है future age इसके अंदर अगर हम मैं यहाँ पे 18 साल लिखता हूँ तो 20 साल बाद क्या होगा let's see यह function हमारा काम करता है या कोई error देता है तो आप देखें कि हमारे पास कुछ भी यहाँ पे नहीं आ रहा इसका मतलब है कि हमें कुछ करना है यहाँ पे future age के बाद return तो आ रहा है लेकिन हमारे पास कुछ भी यहाँ पे show नहीं हो रहा तो हम यहाँ पे क्या करते है new age को हमने return किया लेकिन future age के बाद 18 और यहाँ पे हमने print का function लगा के करना है new age ठीक है let's see तो यह अभी भी काम नहीं कर रहा अभी यहाँ पे हम क्या करेंगे future age के आगे 18 age लिखती ठीक है लेकिन इसके पीछे हमने लगाना है how यहाँ पे लिखेंगे future predicted age इसको equal to कर लिया future age का function लगा के 18 years old तो हम यहाँ पे करेंगे print हमारी future predicted age को तो आप देखें कि क्या होगा हमारे पास 38 आजएगा इसका मतलब यह है कि हमने यहाँ पे एक function बनाया जिसमें इसके अंदर automatically 20 एड हो जाएंगे और return आएगा हमारे पास new age का ठीक है तो इस function से हमें future predicted age मिल जाएगी यह छोटी सी एक machine learning का module है जिससे हमने एक future prediction की है किसी भी age की तो आप देखें कि छोटी छोटे functions को यूज करने के बाद आप कितना powerful काम कर सकते हैं अभी यहाँ पे अगर मैं पांच लिखूंगा तो आप देखें आटोमेटिकली दास उसमें जमा हो जागा 25 आजएगा तो next chapter में हम मिलते हैं अगर आपको functions की समझ आ गी है I understand functions really good really well कर दें तो आप ये वाला comment section में लिखें ताकि मुझे पता चले कि कि आपने मेरे साथ practice की है next chapter में मिलते हैं अब हम चलते हैं अपने chapter number 11 की तरफ जिसका नाम है loops बहुत ही important chapter है ये क्योंकि loops जो है ये python की जान है और इनके थ्रूँ हम बहुत सारी चीज़ें जो है वो define करते हैं अब यहां पे हम loops में दो किसम के loops होते हैं while loops and four loops ठीक है तो हम पहले देखेंगे while loops को while loops में हम कोई भी चीज़ जो है वो define करते हैं और loops होते कि हैं इनके बारे में मैं थोड़ा सा बता दूँ जैसा कि आप सबी जानते हैं कि बच्पन में जब एक बच्चा 5 से 10 साल का होता है तो उसकी ममा रुजाना उसे उठा के स्कूल भेजती है और ये काम वो रुजाना की रुजाना करती है ठीक है तो वो loop में एक काम को बार बार करती है until unless वो बच्चा जो है वो खुद बाखुद स्कूल जाने के लिए तियार हो जाए just imagine ये condition है हमारे पास ठीक है अब यहां पे हम x is equal to zero define करते हैं और यहां पे हम similarly while को use करते हैं ये function है while को use करने के बाद हम कहते हैं कि x is less than 5 while x is less than 5 print x ठीक है इसका मतलब यह है कि जब x जो है वो less than 5 है तो आप यहां पे simply x को print करें लेकिन होगा ये कि यहां पे हमें x is equal to x plus 1 करना पड़ेगा वो क्यों करना पड़ेगा इसकी तरफ आते हैं तो हम इसको run करके देखते हैं कि क्या होता है इसमें तो आप देखें कि यहां पे run हो रहा है 1,2,3,4 ठीक है तो less than 5 हमने बोला था तो इसका मतलब है कि जब तक x पांच तक नहीं पहुंच जाता तब तक x को print करो अगर हम x plus 1 ना करते तो यहां पे x की values जो है वो बार बार इसी loop में infinity की तोर पे 0,0,0,0,0,0 या 1,1,1,1,1 इस तरीके से आती रहती तो इसको हम infinite loop कहते हैं जो को भी खतम नहीं होता ठीक है तो हमें यहां पे एक increment देनी करती है ताके x की जो value है वो 5 तक पहुंच जाए और वहां से रुक जाए अगर हम यहां पे x is less than equal to 5 करते तो क्या होता तो आप देखें यहां पे 5 भी आ रहा है ठीक है तो यह यहां पे इसका use है इसके बाद मैं थोड़ा सा zoom out कर लेता हूँ और यहां पे हम दूसरा loop देखते है जिसका नाम है यह हमने while loop देखा इसके बाद हम देखते है four loops four loop क्या होता है इसमें हम simply वो ही काम करते है four x in range ठीक है range हम बताते है पांच से दस तक की range है four x in range फिर हम लिखेंगा print x ठीक है अब इसमें क्या है इसमें हमने वो ही चीज़ बताई है कि जब तक x पांच और दस के दर्मयान है तब तक इसे repeat करते हो let's see क्या होता है मैं यह वाले code को comment out कर देता हूँ तके सिर्फ यह वाला code run हो तो आप देखें कि यहां पे हमारे पास सिर्फ और सिर्फ 6, 7, 8, 9 यह चार digits यह हैं यह print हुआ है let's see again ठीक है तो क्यों ऐसा हुआ क्योंकि हमने एक range बताई थी 5 से 10 तक यहां से 4 से 11 कर दें आप तो आपके पास range आजाएगी 5, 6, 7, 8, 9, 10 तो इस range के दरम्यान दरम्यान x की value जो है वो बार बार move कर रही है ठीक है तो यह हमारा 4 loop होता है तो इसको एक प्रोग्राम में हम किस तरीके से use करते हैं वो देखते हैं मैं बड़ा स्कून से आपको यह चीज़ बताने वाला हूँ क्योंकि यह बहुत important चीज़ है for example हम एक array बनाते है array का मतलब होता है एक data set ठीक है इसके बारे में हम discuss करेंगे लेकिन आप इतना समझने कि हमने एक array बनाई array को हमने नाम दिया days का इसके अंदर हमने different days जो है उन्हें merge किया like Monday, Tuesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday ठीक है यह हमने एक array बना लिए days की ठीक है अब यहाँ पे हम क्या for look को use करेंगे कैसे for d in ठीक है यह हम लगाने के बाद कहेंगे कि days के अंदर for d in days print क्या d print करें अब इसमें क्या है i in days करके भी यह कर सकते है इसका मतलब है कि entity जो भी इसके अंदर है उसको हम d का नाम दे देते हैं days के अंदर आप इसे i भी कह सकते हैं similar बात है तो जब हम इसे d का नाम देते हैं तो print day करें तो जब हम इसे run करते हैं you can see here कि Monday, Tuesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday अब यहाँ पे एक हमारे पास missing value है वो कौन सी है यहाँ पे हम Wednesday लिखे देते हैं यह unintentionally मेरे से miss होगी अब अब दुबारा चेक करें तो Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday यहाँ पे Monday भी आएगा ठीक है यह सारे days जो हमारे पास आगे अब हम क्या करते हैं हम यहाँ पे कहते हैं कि जब हमारे पास यहाँ पे हम logical operator यूज़ करने के बाद भी इसको लगा सकते हैं for example मैं कहता हूँ if यहाँ पे हम if functions यूज़ करते हैं और हम कहते हैं कि if d is equal to यहाँ पे if functions यूज़ करने के बाद कहते हैं d is equal to Thursday यह हम कहते हैं कि Friday then break this for loop break कर दो इस loop को ठीक है let's see क्या होता है इस से यह होगा आप देखें Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday जब आया तो automatically यहाँ पे रुग गया जब Friday आया तो इस से आगे loop ही नहीं चला तो हमने यहाँ पे break कर दिया इस से क्या होगा loop stops ठीक है अब अगला if statement हम एक हो लगाते है उसमें हम कहते है if d is equal to Friday then continue ठीक है हम इसको comment out करते है let's see अब क्या होता है अब यह वाली चीज़ इसमें नहीं run करेगी ठीक है let's see तो आप देखें के continue सारा चल रहा है लेकिन इस से क्या हुआ हमारा Friday जो है वो skip हो गया skips d ठीक है जो हमने यहाँ पे mention किया कि जब d Friday पे आता है तो वो skip हो जाएगा वहाँ से continue करो यहाँ पे break हो जाता है ठीक है तो इस तरीके से आप अपने loops जो हैं उन्हें different तरीकों से define कर सकते हैं तो loops को define करने के कही और भी तरीके हैं लेकिन हम basics में इतना ही सेखेंगे आगे advanced courses में मैं आपको further इसकी बहुत सारी detail में बातें बताऊंगा हम चलते हैं अब अपने next chapter की तरफ जिसका नाम है chapter number 12 import libraries ठीक है again rename करने के बाद या पहले ही इसमें .py कर दिया करें import libraries में क्या होता है कि आपको मैंने define function वाले chapter में chapter number 10 में बताया कि आप इस तरीके से function define कर सकते हैं लेकिन दुनिया में बहुत सारे programmers हैं जिन्होंने already बहुत सारे functions जो हैं define किये हुए है तो खुद से define करने के बजाए open source उनके functions जो है उन्हें आप use कर सकते हैं ठीक है उस उन functions में से कुछ functions आज हम देखते हैं तो for example अगर आप चाहते हैं if you want to print the value of pi pi क्या है यह एक symbol है जो mathematics में use होता है तो उसके लिए हम क्या करते हैं एक library import करते हैं import math ठीक है हमने यह library import की import करने के बाद हम क्या करते हैं यहां पर करते हैं print ठीक है हम यहां पर लिखते है the value of pi is space यह हमने अपना एक string लिख दिया ठीक है फिर इस space के बाद हम लिखते हैं math जब हम math लिखेंगे तो हमारी यह library open हो जागी dot अब यह math की सारी functions हैं इसमें से कोई भी आप use कर सकते हैं ठीक है आप यह देखें सारे इसके function है तो हम क्या करेंगे math dot pi जब हम यह लिखेंगे तो क्या करेगा यह pi की value यहां पे print कर देगा let's see क्या होते है तो आप देखें कि आपके पास एक error आ रही है इसकी वज़ा क्या है वो हम देखते हैं क्यूंके यहां पे I think so हमने कोई हाँ यह intended हमने आगे को किया हुआ था और यह भी हमने आगे को किया हुआ था अब ठीक है तो आप देखें the value of pi is 3.14 और आगे तक जा रही है तो इस तरीके से आपको यह पता होना चाहिए कि यह जब आप कोई भी एक hashtag यूज़ करें है space यूज़ करें तो यह आपका जो code है वो पीछे line के साथ touch होना चाहिए ठीक है otherwise आपका code run नहीं करेगा तो इस तरीके से आप different किसम के जो libraries है उन्हें import कर सकते है इसी तरीके की एक और library है import उसको हम करते है statistics statistics की library है for example हमारे पास एक value है x की is equal to हम इसको कहते है array बना लेते हैं इसे 150 250 350 450 450 ठीक है और हम यहाँ पे करते हैं print statistics dot mean of x let's see क्या आता है तो हमारे पास इसका mean आ गया यह जितनी भी values है इन सभी को plus करने के बाद यह पूरे array का मेरे पास mean आ गया तो इस तरीके से आप different किसम के statistics की libraries को use कर सकते हैं इसमें क्या क्या है आप सिरफ statistics dot लगाएंगे तो main, median और बाकी सारी चीज़ें भी इस तरीके से आ सकती है standard deviation, variance ठीक है यह सब कुछ इस तरीके से आप libraries में use कर सकते हैं ठीक है ready-made functions और open source libraries को इस तरीके से इंपोर्ट करने के बाद उनको utilize कर सकते हैं तो इस chapter में आपको यह समझा गया हुए कि हमने libraries कैसे import करनी है कुछ important libraries के नाम में बता दूँ numpy है pandas है ठीक है और इसी तरह और भी बहुत ही important libraries है python के अंदर जिने हम बड़ी detail में future में देखेंगे जो हमारी statistical analysis के लिए use होती है हमारे जो different किसम के जो data visualization है उनके लिए use होती है और hopefully आपको यह libraries use करने का मैं further advanced classes में बताने वाला हूँ अब हम चलते हैं अपने 13th chapter की तरफ जो troubleshooting का chapter है 13 troubleshooting.py हमारे पास जितनी भी errors आती है python के अंदर troubleshooting उनकी कैसे करनी है सबसे पहले तो हमारे पास error आती है for example हम यहां पर print लिखते हैं print लिखने के बाद हम यहां पर लिखते हैं we are learning with learning अमार learning python with अमार अब आप यह देखें कि जब मैं इसको run करूंगा तो हमारे पास error आएगी this is called syntax error इसका मतलब यह है कि you forgot a comma or something ठीक है तो हमें यहां पर quotation लगाने पड़ेगी otherwise हम इसको run नहीं कर सकते हैं ठीक है this is called syntax error और हमारे पास जो इसके इलावा एक और error होती है जिसको हम बोलते हैं let's see मैं पहले आपको दिखा दूँ print 25 by 0 आपको पता है कि कभी भी जब भी हम किसी चीज को 0 पर डिवाइड करें तो हमारे पास एक error आती है इस error को हम 0 division error यहां पर कह रहें लेकिन इस error का नाम है run time error तो हमें क्या करना है 0 के बज़ाए कोई और digit use करना है यहां पर हमें quotation marks लगाने और python से python की language में बात करें otherwise syntax error देगा जब वो यह कहेगा कि कोई mathematically आपकी error है तो उसको हम run time error कह देते है ठीक है और इसको troubleshoot करना भी easy है इसको भी troubleshoot करना easy है लेकिन फिर आती है तीसरी किसम की error उसको troubleshoot करना बहुत मुश्किल है क्यों मुश्किल है मैं आपको दिखाता हूँ name is equal to amar ठीक है मैं यहाँ पे अगर मैं लिखों print hello यहाँ पे मैं लिखता हूँ hello amar hello name तो मैं यह सोच रहूँ कि यह name जो है यहाँ पे automatically amar हो जाएगा लेकिन होता क्या है कि यहाँ पे hello के बाद name आ रहा है इसको हम बोलते हैं semantic error इसका मतलब क्या है कि यह जो भी error यहाँ पे आ रही है यह हमारी अपनी गलती है python बिल्कुल ठीक तरीके से कर रहा हर एक चीज़ को हमारी गलती है कि हमें यह नहीं पता कि python के किस जगा पे कौन सी चीज़ add करनी है तो इस error को remove करना सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है जब आपकी lines of code बहुत ज़्यादा हो जाती है तो आप को ढूनना मुश्किल हो जाते है कहां पे आपने यह inverted commas वाली या string वाली error की है तो इसको करने के लिए इसका सही तरीका यह है कि आपको पकड़ पकड़ के हर चीज़ को hello space के बाद यहां पे comma लगाने के बाद और यहां पे name का एक variable देना पड़ेगा जो हम पिछले chapters में देख के आए है तो इसको जब हम print करते है तो you can see now here hello amar आ रहा है ठीक है तो यह चीज़ आ सकती है आप देखें कि जब हम hello amar करते है तो यहां पे एक space है अगर हम यहां पे plus लगाते है then क्या होता है let's see तो आप देखें कि यहां पे space कोई नहीं है ठीक है तो अकसर हमें space नहीं चाहिए होती तो हम plus लगा देते हैं आगे बजाए है यहां पे यहां पे अगर space देनी है तो इस तरीके से space भी आ जागी ठीक है तो hopefully आपको errors को troubleshoot करना भी आ गया होगा troubleshooting is easy अगर आपको यहां तक सबी समझ आ गई है तो आप comment section में लिखें कि troubleshoot is easy troubleshooting is easy sorry for that अब तक के लिए यह जो 13 chapters देखें आपने यह basic python के लिए बहुत ही important chapters है और hopefully आपको अभी तक समझ आगी होगी